तो आज हमार यह XI 3.5 से question number 6 है, fan all the prime factor of 1729 means 1729 and arrange them in assigning order, now state the relation if any between two consecutive prime factor, ठीक है consecutive prime, पहले क्या करा हमने 1720 को क्या करना, prime factor करने, फिर उनको ascending order में करना है, now state the relation, अब हमेरे relation निकाने के between the two consecutive prime factor, जो prime factor उनके बीच का relation निकालना है, ठीक है consecutive में एक लगातार, consecutive में जैसे एक दो है तो दूसर क्या हुआ है तीन, ओके तो पहले हम क्या अगर है prime factor, अगर हम निकालेंगे prime factor, prime factor 1729 के, तो सब चे पहले 9 ये last में जैसे ये 7 से जाता है, 7, देखो हम 7 से इसको divide करके देख सकते हैं, 1729, 1729, 72 ये कितना होता है, 14, ठीक है, 7 में से 4 गें, कितना जोचे 3, और ये 2 30, 2 हो रहा, तो 7, 4 ये 28, 12 में से 8 गें, 4 और 9 है तो 49 होरहा, 77 जो फोटी नाइन, तो कितना आ रहा, 247, कितना आ रहा, 247, ठीक है, means 247 आ रहा, अब देखो 247 कितने ये आएगा, अब हम एक बार फिर 7 से देखते हैं 2, 4, 7 तो 7 तू जा कितना होता है 7, 3 जा 21 ठीक है और 4 में से 3 तो ये 37 तो नहीं जा रहा है ठीक है 7 से नहीं जाएगा फिर एक किस से जाएगा मारा अब हम देखेंगे 11 से जा रहा 11 तू जा 22 बिल्कुल नहीं जा रहा 13 से नहीं जा था 13 से 14 19 से जाएगा 19 ठीक है 19 बंजर 19 नाटीन जा रहा फिर कितने जा रहा 19 19 बंजर 19 कितना वत्त्रा 5 बच रहा और 7 19 थी जा 37 और फिर 13 से जा रहा 13 बंजर 13 ठीक है अब हमारा हमने इसको एसेंडिंग में करना तो क्या होगा जोव हमारे प्रायम फैक्टर क्या है हमारे करो कि pregnan तो हमने लिखेंगेटें गेटेंटि यह क्या हूं होके इसके होगे प्रायम फैक्टर हो appet ठीक है अब यह क्या राख टू कंजूकेटर प्राइम फिर रिलेशन निकालने तमें क्या रिलेशन क्या हमारे यहां है दो प्राइम क्या हमारे सेवन है फिर नाइंटीन है